अभी हिंदी शेयरिंग को ही कंटिन्यू करते हैं। शर्मिला दीदी नमस्ते, क्या शेयरिंग को शुरू करें?
जी, सभी को नमस्ते। जी, शुरू कर सकते हैं।
तो हम Nandini Yadav ji की शेयरिंग से शुरू करते हैं। जी नमस्ते नंदिनी जी।
नमस्ते दीदी।
जी, तो मैं आपका परिचय रख देती हूँ, फिर आप अपनी शेयरिंग को रखिएगा। अ, Nandini Yadav ji, अ, विक्रम यादव भैया की बड़ी बेटी हैं और दसवीं कक्षा की, अ, छात्रा हैं। अम, Nandini ji UHB living centre Naugaon के संपर्क में रहकर सीखने और समझने के कार्य में लगी हैं और आपकी उम्र चौदह वर्ष है। ये आपकी पांचवी शेयरिंग है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी बात को रखें।
जी, सभी को नमस्ते। मेरा नाम Nandini Yadav है और मैं कक्षा दसवीं की छात्रा हूँ। मेरी उम्र चौदह वर्ष है और मॉर्निंग सेशन में यह मेरी पांचवी शेयरिंग है। और मैंने अभी दो ऑफलाइन वर्कशॉप भी किए हैं और ऑनलाइन। मेरा यूएचबी से जुड़ाव श्री भगवान सिंह परमार अंकल के द्वारा हुआ, जिसमें मैं 2020 में यूएचबी के संपर्क में आई। इसलिए मैं भगवान अंकल के प्रति बहुत कृतज्ञ हूँ कि उन्होंने मुझे इतनी अच्छी विधि से जोड़ा, जिससे मुझमें बहुत से बदलाव, चेंजेस देखने को मिले। मैंने मॉर्निंग सेशन को रेगुलर डे टू डे देखा है, सुना है और अभ्यास एक बार दो बार पहले की अपेक्षा और अच्छे से समझ बनी है। जिससे मैं अभ्यास एक की बात करूँ तो स्वयं के द्वारा स्वयं का मूल्यांकन, तो ये बहुत अच्छे से मैं स्वयं के द्वारा स्वयं को मूल्यांकन कर पाई। हर एक स्टेप को अपने से जीवन की घटनाओं से जोड़कर देखने का प्रयास करती रही, तो कुछ स्टेप इससे क्लियर भी हुए हैं पहले की अपेक्षा। तो स्टेप वन की बात करूँ तो अपनी कल्पनाशीलता को देखना, तो पहले तो इस स्टेप को थोड़ा-थोड़ा ही देख पा रही थी, लेकिन इस बार इस स्टेप को और गहराई से हर एक शब्द का अर्थ और गहराई से समझने का प्रयास रहा। मैंने देखा जैसे मेरा स्कूल यहाँ से घर से तीन चार किलोमीटर दूर है, तो जब मैं पहले स्कूल जाती थी तो पता ही नहीं चलता था कि मैं कब स्कूल पहुँच गई, मेरे मन में क्या चलता रहा, रहा पता ही नहीं चलता था। अगर कोई पूछता भी था कि मैं तुम्हारे बगल से गुजर गई, तुमने तो मुझे देखा ही नहीं, तो मैं सोचती थी ये क्या चल रहा है कि मैं अगर रास्ते से जा रही हूँ मुझे पता ही नहीं चल रहा कौन मेरे आगे पीछे से निकल रहा है। तो जब ये स्टेप क्लियर हुआ तो पता चला ये कल्पनाशीलता है जो निरंतर चलती रहती है और अब इसको मैं स्टेप बाय स्टेप करके धीरे-धीरे देखने का प्रयास कर रही हूँ और देख भी अब पा रही हूँ कुछ हद तक। तो ये स्टेप अब धीरे-धीरे क्लियर हो रहा है।
स्टेप टू की बात करूँ तो मैं पहले एक उदाहरण दूँगी कि पहले मेरा स्कूल में दोस्तों या घर पर सभी के साथ व्यवहार असहज रहता था। सबसे अच्छे से बात ना करना या विरोध में रहना, ये मुझे ऐसा लगता था। लेकिन जैसे जैसे स्टेप क्लियर हुए, मेरी समझ बनती गई और अब व्यवहार में भी मेरे परिवर्तन आ रहा है और भाषा भी अब सहज रूप से कर रही हूँ, सबके साथ संबंध के साथ निर्वाह, अब स्कूल में भी दोस्तों के साथ अच्छे से बोलती हूँ। तो इसका भी रिजल्ट भी अब देखने को मिल रहा है कि पहले जब ऐसे बात करती थी तो अब अच्छे से बात कर रही हूँ तो बच्चे भी कहते हैं कि तुम पहले ऐसी थी, अब ऐसे कैसे हो गई। तो उनके साथ भी कंटेंट को शेयर करती हूँ, जिससे और भी मेरी भी समझ बनती है और जितना मैंने समझा है उनके साथ भी शेयर कर पाती हूँ। स्टेप थ्री में स्टेप टू से ही ये रिलेटिव है। तो मैं देखती थी कि जब मैं किसी से अच्छा व्यवहार नहीं करती थी तो विरोध असहज रहती थी, जिससे मुझे ही दुख होता था। लेकिन जब मैंने अब सहज रहना शुरू कर दिया है तो अब सुखी रहती हूँ और सहज रहती हूँ, तो बहुत आराम की स्थिति बन रही है। और स्टेप फोर मुझे पहले से ही समझ में आया था और इस टेंथ बैच में भी और अच्छे से क्लियर हुआ कि पहले मुझे लगता था कि मेरे सुख और दुख के लिए दूसरा कोई अन्य व्यक्ति जिम्मेदार है, लेकिन अब धीरे धीरे क्लियर हो रहा है कि इसके लिए तो मैं स्वयं ही जिम्मेदार हूँ, ना कि कोई अन्य व्यक्ति। तो अब दूसरों से शिकायत मुक्त हो रही हूँ और मैं ही अपने लिए सौ परसेंट जिम्मेदार हूँ, ये दिखने लगा है। और स्टेप नंबर फाइव की बात करूँ तो निर्णय लेने का आधार क्या है, समझ या मान्यता। तो जब पहले मैंने मान्यता, तो मुझे लगता था कि मेरे में तो मान्यता जैसा कुछ नहीं है, लेकिन इस बार एक नई बात समझ आई कि मैं मान्यता आधारित निर्णय नहीं लेती। यही मेरी एक बहुत बड़ी मान्यता बन गई थी, जिसे इस बार मैं और अच्छे से देख पाई, एक नई बात समझ में आई कि ये मेरी एक मान्यता है और और भी जो मान्यताएँ हैं उनको भी देखना हुआ। तो अब प्रयास कर रही हूँ कि जो निर्णय लेने का आधार है वो समझ आधारित रख पाऊँ। तो बहुत से ऐसे निर्णय हैं जहाँ मैं समझ के आधार पर निर्णय लेती हूँ तो सुखी भी होती हूँ, ऐसा देख पाई। और स्टेप नंबर सिक्स की बात करूँ तो मुझे संबंध व्यवस्था सहस्तित्व या विरोध अव्यवस्था संघर्ष क्या से स्वीकार है, तो इसको देखा तो पता चला कि संबंध व्यवस्था सहस्तित्व ही सही स्वीकार है। मैं अभी विरोध, अव्यवस्था और संघर्ष में जी रही हूँ। जब मैंने संबंध को देखा तो पता चला कि पहले जैसे कि मैंने बताया मेरा प्रति व्यवहार अच्छा नहीं था, लेकिन अब मैं सभी को अपने जैसा देख पाती हूँ कि दूसरा भी मेरे जैसा ही है, तो उनके पास और अच्छे से संबंध का निर्वाह कर पाती हूँ और मानव मानव के बीच एक संबंध देख पाती हूँ। और व्यवस्था की बात करूँ तो स्वयं में व्यवस्था को तो देखना होता ही है, साथ में अब मैं परिवार में सबसे बड़ी लड़की हूँ तो परिवार में व्यवस्था को भी देख पाती हूँ। पहले जो परिवार में सब लोग अलग-अलग रहते थे, अब जो परिवार में कोई बैठक नहीं होती थी, अब भगवान सिंह अंकल के माध्यम से उन्होंने बताया कि हमें परिवार में एक हर हर एक दिन बैठक करनी चाहिए, जो पूरे दिन ऑब्जर्व किया, हर घटनाएँ को अपने परिवार के साथ शेयर करना चाहिए, तो एक सुखद स्थिति बनती है परिवार के साथ। तो इसको भी और अच्छे से अब परिवार सभाएँ घर में होने लगी हैं, तो इसको भी देख पाती हूँ। और सहअस्तित्व की बात करूँ तो ये तो अभी मेरे सिर्फ सूचना के अर्थ में था, लेकिन अब इस बार थोड़ी और समझ बनी है इसमें, सूचना के फॉर्म में था उससे और थोड़ी और समझ बनी है कि शून्य क्या है, जिसमें मैं डूबी हुई हूँ, भीगी हुई हूँ, गिरी हुई हूँ, इसको देखने का प्रयास चल रहा है। और प्रकृति के प्रति जब मैं पहले प्रकृति में रहती थी, लेकिन मुझे प्रकृति के प्रति ज़्यादा लगाव या रुझान नहीं रहता था, तो पेड़ों के आसपास तो रहती थी। यूएच जब यूएचबी लिविंग सेंटर में प्राकृतिक आवास को देखा, इसको समझा, हर एक पेड़ पौधे के बारे में जाना, तो इससे प्रकृति के प्रति और रुझान बढ़ने लगा। और इसके लिए मैं भगवान अंकल के प्रति बहुत कृतज्ञ हूँ, क्योंकि उन्होंने प्रकृति को समझना, उनके प्रति लगाव उनकी वजह से ही मुझे हुआ है। उन्होंने मुझे प्रकृति की व्यवस्थाओं के बारे में बताया, समझाया, तो ऐसे समझ बन रही है। और स्टेप सेवन की बात करूँ तो यह कहूँगी कि संबंध व्यवस्था सहअस्तित्व ही मुझे इसमें स्पष्ट हुआ और मैं इस, इसको ही सह स्वीकार करती हूँ। जो पहले मानव के प्रति एक रिएक्शन रहता था, रिस्पॉन्स नहीं होता था, कभी रिस्पॉन्स था तो रिएक्शन कभी-कभी होता है, रिस्पॉन्स होता है, देख पा रही हूँ। और अभ्यास एक में मेरी इतनी ही समझ बनी। अभ्यास दो की बात करूँ, स्वयं के द्वारा शरीर का मूल्यांकन, तो शरीर को भी स्वयं के द्वारा अब देख पा रही हूँ। स्टेप वन में मैं और शरीर दोनों अलग-अलग वास्तविकता हैं। ये पहले तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था, अभी भी थोड़ा-थोड़ा क्लियर हुआ है कि कैसे अलग है हम दोनों। मुझे लगता था कि मैं तो शरीर ही हूँ, कैसे अलग हूँ, सेल्फ क्या है, ये पहले बहुत कम समझ में आ रहा था। लेकिन जब इनकी आवश्यकताओं को देखा तो दोनों की धीरे-धीरे दोनों की अलग-अलग आवश्यकताएँ जब समझ में आई तो धीरे-धीरे ये स्टेप क्लियर हो रहा है। अब मैं जो भी कार्य करती हूँ या जो भी मेरे शरीर या सेल्फ को आवश्यकताएँ होती हैं तो देखती हूँ कि ये किस चीज, किसको आवश्यकता है इस चीज की, सेल्फ को या शरीर को। तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे देख पा रही हूँ। स्टेप टू की बात करूँ तो मैं और शरीर के बीच सिर्फ सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, इसको भी देख पाई कि ये दोनों सिर्फ अलग हैं, इन इन दोनों के बीच सिर्फ सूचनाओं का आदान प्रदान होता है। स्टेप थ्री में मेरी काफ़ी हेल्प की, क्योंकि कई संवेदनाएं आती थी जिसको मैं पढ़ती थी और इनसे मैं किसी कार्य पर जैसे पढ़ाई करना है तो ध्यान केंद्रित नहीं कर पाती थी, क्योंकि बाहर की संवेदनाएं आई जिसने मुझे डिस्टर्ब कर देती थी। लेकिन जब यह स्टेप क्लियर हुआ तो पता चला कि किस संवेदना को पढ़ना है नहीं पढ़ना है, इसका निर्णय तो मैं स्वयं लेती हूँ, तो मैं कैसे डिस्टर्ब हो रही हूँ। तो अब ये को बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा है और अब मैं ज़्यादा जिस संवेदना को महत्वपूर्ण मानती हूँ उसी को पढ़ती हूँ, जिससे हर कार्य पर अपना ध्यान भी केंद्रित कर पा रही हूँ। स्टेप फोर में मैं संवेदना से दूर होते हुए भी संवेदना को पढ़ पाती हूँ। मैं और शरीर के बीच एक दूरी है, यह भी समझ में धीरे धीरे आ रहा है। ज़्यादा क्लियर तो नहीं हुआ है, लेकिन हाँ थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है। स्टेप फाइव की बात करूँ तो संवेदनाओं को अर्थ किस प्रकार देना है, मान्यता आधारित या समझ आधारित। तो अभी फिलहाल कुछ दिन पहले मेरी मम्मी सीढ़ियों से गिर गई थी और मैं इस बार घबराई नहीं, क्योंकि पहले अगर मैं होती तो शायद घबरा जाती, क्योंकि मेरे पापा अभी यहाँ घर पर नहीं हैं, वो बिटूल संस्थान में अभी कार्यरत हैं। तो मैं जब ये घटना हुई तो घबराई नहीं, मैंने मम्मी को हॉस्पिटल में दिखलाया दिखाया और अगर पहले होती तो शायद घबरा जाती, लेकिन अब समस्याएं आती हैं तो उनका समाधान ढूंढती हूँ, ना उनसे घबराती हूँ। तो एक यूएचबी को से मुझे बहुत बड़ी उपलब्धि हुई है, इसका श्रेय यूएचबी को ही जाता है कि इतनी बड़ी घटना हुई और मैं घबराई नहीं। परिवार के और सदस्य, मेरी छोटी बहन भाई हैं, वो घबरा गए थे, लेकिन मैंने हिम्मत बांधी क्योंकि मैं बड़ी हूँ। तो इससे और अच्छे से समझ बन रही है और हर अपनी जिम्मेदारी को भी समझ रही हूँ, क्योंकि पापा नहीं है तो और भी जिम्मेदारी रहती है जो मुझे करनी पड़ती है, बाजार जाना, सब्जी लाना, तो ऐसी जिम्मेदारी को भी, क्योंकि पहले मेरी जिम्मेदारी के प्रति ज़्यादा रुझान नहीं रहता था, मैं जिम्मेदारी का पालन नहीं करती थी, अपने भाई बहन से भी झगड़ा रहता था, लेकिन अब धीरे धीरे सब कुछ ठीक होता जा रहा है। स्टेप सेवन की बात करूं तो मैं शून्य में बनी हुई हूँ, शरीर भी शून्य में बना हुआ है और मैं और शरीर के बीच सूचनाओं का आदान प्रदान शून्य के माध्यम से होता है और शरीर मेरे लिए सिर्फ एक साधन मात्र है। इसको अभी शून्य के बारे में जैसा मैंने बताया कि ज़्यादा तो मुझे अभी सूचना के फॉर्म में ही मिला है, लेकिन अभी धीरे धीरे शून्य को भी अब स्टेप बाय स्टेप करके देखने का प्रयास कर रही हूँ।
मेरी अभी इतनी ही समझ बनी अभ्यास एक और दो में, और प्रयास करूँगी कि आगे भी इसको और अच्छे से समझ पाऊँ। और सुख स्वभाव है या प्रभाव, इसकी बात करूँ तो सुख तो अभी बहुत प्रभाव के रूप में ही लग रहा था कि बाहर से कोई संवेदना आई तो मैं उससे सुखी हो जाती थी, लेकिन अब धीरे धीरे स्वभाव दिखने लगा है कि सुख तो मेरा स्वभाव है और इसको देख पा रही हूँ। इतनी ही मेरी समझ बनी। और मैं भगवान अंकल और अरुणा आंटी के प्रति भी बहुत कृतज्ञ हूँ, क्योंकि जब कोई बीमारी आती है तो डॉक्टर का तो बाद में ध्यान आता है, पहले उनका ध्यान आता है, क्योंकि वो हर बीमारी का इलाज रखती हैं और सब कुछ बताती हैं कि आयुर्वेदिक काढ़े आड़े सब बताती हैं, जिससे उनके प्रति भी कृतज्ञता एक व्यक्त होती है। और मैं अपने माता पिता के प्रति भी कृतज्ञ हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे इस विधि से जोड़ने का मौका दिया, जिससे मुझमें इतने बदलाव आए और भी परिवर्तन देखने को प्रयास करूँगी कि और भी परिवर्तन ला पाऊँ। और अभ्यास एक और दो से मुझमें बहुत से परिवर्तन आए हैं और और भी प्रयास करूँगी कि इसको और गहराई से, हर एक वर्ड को और गहराई से समझने का प्रयास करूँ। तो सभी के प्रति कृतज्ञता, सभी को धन्यवाद।
तो अभी शर्मिला दीदी की फीडबैक को लेकर फिर हम करुणा जी की शेयरिंग को शुरू शुरू करते। जी शर्मिला दीदी।
जी नमस्ते। नमस्ते नंदिनी बेटे। बहुत
नमस्ते।
बहुत ही बढ़िया शेयरिंग। आई थिंक ये एक अ, उदाहरण के तौर पे रखी जा सकती है कि कितनी पॉसिबिलिटीज हैं बच्चे जब जल्दी जुड़ जाते हैं इस काम से और अपने अंदर देखने का प्रयास करना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आपने जो भी बताया, अपने जो जो आपको दिखा उसके बेसिस पे आपने रखा, क्योंकि बहुत ही एक प्रैक्टिकल ढंग से आपने सब बातों को रखा। और मुझे लगता है बहुत अ, बच्चे क्या बड़े भी बहुतों को इसमें से सीखने को भी मिलेगा और प्रेरणा मिलेगी। तो आपको बहुत बहुत बधाई और आगे के लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
धन्यवाद दीदी।